सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें लंड गर्वर्तव ऑंपडरों का संकनन करते हैं व्यवराण करते हैं नोकरों को इस 머리 घृषिशन करते हैं नोकर अंचरा और ने किना करते हैं और ये सब भी देशन की कि लीए अपदेश liksom की फ्राप्टी की लिए जिसे हम सांखिकी के अंतरगर करते हैं। जिसे हम प्योर्स संखिकी या शुद्ध संखिकी भी कहते हैं। इसे थेोरिटिकल स्टेटिक्स या सैध्धान्तिक संखिकी भी कहा जाता है। इसके अंतरगत हम सुत्रों का निर्मार, सांकी की, सुत्रों की इस्टरली और सेधानतों को बनाने का क्रम सीखते हैं, परंदु, अध्यान के लिए इसकी एक शाफ़ा, जिसे हम व्याप्राइट सांकी की या अप्राइट सांकी की का प्रेयोंग, अब प्राइट सांखी या व्यवारिक सांखी की कप्रयों हम समाजिक सोद्वू जैसे की सिक्षा, मलू, विज्ञान, राजनिति, विज्ञान, समाज, सास्त्र आधिक में research analysis या data analysis के लिए किया जाता है। तो सांखी की जिसे हम प्योयन इस्ट्रेटिक्स चैहते हैं अपने आप में says जिसके अंतर गत्म संही की सिधांतो उसकी विद्यो सिधांत बनाने के दि सॉन रादी में अध्याइं करते हैं परन्त, pure statics या theoretical statics की एक साखा होती है व्यवारिक सांखिकी अलखार applied statics तो जो यह applied statics होता है इसके अंतर गखम समाजिक विज्यान जैसे शिक्षा, मनो विज्यान, राजिती सास्थ्र, समाज सास्थ्र आदि में जो research किया जाता है उस research में जो data analysis होता है उसके लिए इस applied statics या व्यवारिक सांखिकी का प्रयोग करते हैं, उपयोग करते हैं तो इसे समझने के लिए या प्रकृति के अधार पर दो भागों में बाटा जाता है पहला है Pracar时候 also Parametric Isthetics और दूसरा है ओ Pracar时候 की या किशा कशे प्रामेट्री के स्टेटिक्स पर इन परामेट्री किस्टेटिक्स उन आपना को बताते हैं पैरामेट्री किस्टेटिक्स पर स्थ ng ऐसे आते हैं जो इंपिसी को पॉर्व करते हैं अब ये NPC क्या होता है, NPC करता है Normal Probabilitical या समानी विदरण वक्ष है, थोड़ा सा हम NPC के दर्शन को समझने है, NPC जो समानी वक्ष भी कहा चाता है, जब हम इस ब्रह्मान में जाएंगे, इस ब्रह्मान की शृष्ष्ष्ष्षी में देखते हैं, तो हम पाते हैं, पर हम बड़े बड़े नीली मेल से लेकर छोटे छोटे वायरस जिवान को तक पायजाते हैं। किसी प्रकासिय यह वलस्तती भी ज्याब यह वलस्ततियों के छेत्र में लेखते हैं। सब गुछ और सबी अवसर कि होता हैं समाढनी पूर्ण। टो इसे समाढनी बित्रण की जो सम्भावना है वह निकातकर आई। उसका आदर्स निकातकर рокणा उसका दर्शन की गइंगर करा तो यह समानी बित्रण होता है। यह जो हम पॉपुलेशन रेते हैं रिसर्च करते वक तो वहां पर इपी देख्री को मिलती हैं तो यह बातें NPC के अंतर दर आती हैं तो हम देखते हैं कि पैरामेट्र की स्टेटिक्स में क्या होता है जो NPC को फालो करें उसके दर्शन पर लाभू हो उससे धाम करती का देख्री को उसी प्रकार से अप्राचन या नाइपरामेट्र की स्टेटिक्स में क्या होगा जो समाने संभावना वक्र पर निर्वर लाभू उससे फालो ना करता है उसी प्रकार से अप्राचन संखिती को उसके एंब्राचन संखिती को उसके एन्विसी को फालूद करने वाले गुड के कारण वित्रन भूप सांकिकी भी कहा जाता है। अभी हमने चाला प्राचर और अप्राचर स्टेटिक्स के बारे में ये आंडों की प्रक्तिती पर अधार करते हैं। उसी प्रक्राचर आंडों की वियोगीता के अधार पर भी इसे दोखागों में विभाजिक किया जाता है। जिसमें से पहला है डिस्ट्रेटिव स्टेटिक्स और दूसरा हिन कर स्टेटिक्स। अर्थार बढ़नाख्मक सांकिकी एवं निस्कर सांकिकी। स्टेटिक्स या बढ़नाख्मक सांकिकी में हम आपडों का संकलन, उसका प्रस्तुतिकरन, विशलेशन आधी करते हैं। जिससे उसकी स्टिती के बारे में पता चलता है। आपडों की स्टिती को पता लगाने के लिए हम मीन, मेडियन, मोड, अर्था केंडी प्रत्यों के मार्ग का प्रेव करते हैं। या विजलन सिल्था की मार्ग का प्रेव करते हैं। विजनल सिल्था के माप के अंतरगत आपकर चल दो तु विजनल या फिरिश्टेंटेशन के अंतरगत हम पाई डाइग्राम, बार डाइग्राम, ओजाई, आधिका प्रेव करते हैं इसके रावा समूर में बेक्ति की इस्किती क्या है ये हमें पता लगता है पर्चेंटाइब और बन स्टाइब रेंगेग्राम, निसकर्स आत्मक सांखिकी को हम अनुमानिक सांखिकी भी कहते हैं इसमें हम भविश्य के लिए अनुमान दगाते हैं कोता क्या है कि सिख्षा या मनों की ज्ञान में हमारा जो पॉपुलेशन है जल्जन के वह बहुत बड़े चेत्रे क्ले होती है पूरे चेत्र में हमारे मेत्रड अक्राइब दरना पॉसिबल नहीं होता इसके लिए हम क्लाब करते हैं कुछ ऐसे सैंपर लेते हैं युछ आथ अनुमान लगाने के लिए उच्स सांकिकी विडियो का परिरूक किया जाता है जिसके लिए हम law, probability अर्थाद संभावना नियम, standard error यानि की माना कुरूटी और significance अर्थाद साथथा परिशन आदी उच्छी सांखी की विदियों का प्रेयों करते हैं अब हमारे पास समस्य ये है कि क्या हम statics में कमजोर हैं तो भी क्या research कर सकते हैं जैसे कि आप सब लोग चांदती हैं कि किसी भी research और dissertation को complete करने के लिए एक प्रमुख और रोध होता है data analysis का जहां पर पहुश कर कई विजयार्थियों को तक्रीफ होती है कि ये math हमारे अभूमत कट्री में हमसो कैसे solve करेंगे और वहीं समस्य यहां भी आती है कि हमें पता कैसे चलेगा कि कब हमें को parametric statics लगाना है और कब हमें non parametric statics लगाना है तो इसे पता करने का वह simple सा तरीका है जैसे कि मैंने करने बताया कि जो parametric statics है वो NPC को follow करेगा और जो non parametric statics है वो NPC को follow नहीं करेगा तो अब हम पता कैसे करें कि हमारे चुप आकड़ा है वो NPC को follow करता है या नहीं करता है तो इसे पता करने का बहुत ही simple ट्रेख है सबसे पहला तो है आप्रों को पता ही होगा measure of scale आपनी 4 scale के बारे पढ़ा होगा जिसे इस्टेवन्स मों देने दिया था पहला है nominal scale दूसरा है ordinal scale third interval scale and fourth and most important है ratio scale तो जो ऊपरवाली दून है means nominal or ordinary scale जब यह दोनों वो तो पराचल statics का प्रयोब करेंगे और पराचल सांधिए का प्रयोब करेंगे परन्तु नीचे के दोन है अगर nível इंटर्वल स्केल और रेशेल स्केल, डैट करनीशन हम प्राचल स्टैटिक्स का प्रयोग करेंगे, पैरामेट्रिक स्टैटिक्स का प्रयोग करेंगे, इसके अलागा एक तरीका और नहीं है, हम किसी भी डाटा पे, किसी भी डेटा पे, किसी भी आंकडे पे हम यूँ ही तो स्टैटिक्स को हैं सबसे पहले तो है कि अ भी हमने पढ़ा फ्रीज़ बहरे डिस्क्रेप्टिव सिट्रेक्टिर के वर्डाकमसांगी के तो वर्डाकमसांगी क्या होता है उसमें हम यह निकालते हैं निकालते हैं मोट लिकालते हैं तो ये सब निकालτε हम उसमें कर्टुसिस इस्क्यूनेश निकाले दिनिए उसके इस्टेंडर लिल के मांन से यती कम है तो हमारे एक्टीसी है नॉर्मेंटिक है और इसके बाद हम उसमें आसानी से पैरामेट्रिक इस्टेंटिक्स अप्लाइब कर सकते हैं परन्थ यदि कर्डोसिस या स्क्यूनेस का मान कथी को उसके इस्टेंडर लिलर से उस कंडिशन में हम पैरामेट्रिक इस्टेंटिक्स अप्लाइब नहीं कर स जैना थे चीफ,ylिस्ट लोगों ने दिखा होगा एक ग्राफ होता है, Xxis Yxis और उसकेटी में एक सिधी य रिखा होती है, और यदि हमारे आक्रे, उसी Line के 4 तरप पैय जाएए, तो हमाजी न wijार्मेट premiere की 천विंडी है, परन्ति यहीं हमारे आप्टिक बिख्रेव मेरे उस के निशन में क्या होगा आप्टेक नावबन नहीं है और उसमें हमें नाव परामेट्रिक इस्टेटिक्स लगाना कोड़ेगा प्लाट टेश्ट चेप करने के बाद तीसरा ऑप्षन है आपके पास कुछ फार्मा टेश्ट यह टेश्ट इस्पेसली नॉर्मेंट्री चेप करने के लिए इस सब क्यारों में आप लोगों कुछ इस्पेसल बात बताना चाहते हैं मार दीजे आपको को मैथ पसंद नहीं है आप रिशर्च स्कॉलर हो आप फिर भी डेटा इनुर्श्ट को परते हैं कि यह एक पहाड कैसे बुरूबा तो बहुत अच्छी बात आता है आप लोगों को एक साफ्ट्वेर आता है जिसका नाम है साफ्ट्वेर की मदद से आप अपने डेटा इनुर्श्ट को बहुत ही इजी और असान बना सकते हैं आपको करना कुछ नहीं है बस इस साफ्ट्वेर को अपने कम्प्यूटर पे मुबाइल पे अप्लोड करना है उसके बाद आपको जो भी डेटा है जो भी आंग्डे है उन आप लोगो आपको इस साफ्ट्वेर के अंदर फिट करना है कुछ आपसल आते हूं आपसे लोगो देख कर देख करना है पर आप उसमें बहुत आसानी से नौनमेर्टी चेक कर सकते हैं अब करना है और आपको जो भी रिजर्ट है आपका तुरंट सामने आजाएगा आपको बहुत सारा मार्था पची करने की जरूरा देख दोड़ें तो आप लोगो को आज का हमारा वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक सेर सब्सक् नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट में में टॉपिकों में भी सकते हैं थैंक यू फॉर इसनिंग में पटेलने में पेड़ूएगा